जैसा कि कल के वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी थी कि उनहत्तर हजार shikshak bharti में अड़सठ सौ आरक्षित मामले में आज 20 तारीख को सुनवाई होगी और हम आपको अगले वीडियो में जानकारी देंगे कि सुनवाई कब तक और किस नंबर पर होगी। तो उसी से संबंधित अपडेट आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन आदेश कोर्ट नंबर तीन पर, जहां पर केस को मेंशन करवाने से लेकर कौन-कौन से अधिवक्ता आज मौजूद रहेंगे इसकी जानकारी इस एप्लीकेशन के माध्यम से दी गई है। जहां पर आप देख सकते हैं कि रिट संख्या तेरह एक सौ छप्पन ऑब्लिक दो हज़ार बीस है, महेंद्र पाल का यह केस है और साथ में किसके खिलाफ, स्टेट ऑफ यूपी गवर्नमेंट के खिलाफ। तो ये पूरी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। साथ में एप्लीकेशन में जानकारी दी गई है कि आज कौन-कौन इस सुनवाई में उपस्थित रहेंगे। और सबसे अच्छी अपडेट ये है कि लगभग fresh case, as a fresh case तीन नंबर पर आज जो सुनवाई है वो लिस्टेड है और केस को सुबह मेंशन भी करवाया जाएगा कि किसी भी तरह से कोई भी समस्या ना हो, केस की सुनवाई हो। और जानकारी ये भी है कि आज केस बहुत ही जल्दी सुना जा सकता है, यानी कि लंच के पहले ही केस की सुनवाई शुरू हो सकती है, जहां पर लंबी बहस देखने को मिल सकती है, कुछ निर्णायक देखने को मिल सकता है, हाई कोर्ट की तरफ से कुछ अहम आदेश देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि सरकार आज अपनी तरफ से बहुत सारी चीजें स्पष्ट करने वाली है, चाहे वो उनहत्तर हजार में बचे हुए रिक्त पदों के डेटा को लेकर हो, चाहे वो मेरिट को लेकर हो, चाहे वो कैसे नियुक्ति करेगी, क्या करेगी, सभी चीजें आज स्पष्ट कर सकती है, क्योंकि कल हाई कोर्ट ने उसके लिए सरकार को आदेश किया था। तो आज सुनवाई का इंतजार करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल बटन पर क्लिक करिए ताकि सुनवाई की हर एक अपडेट हम आपको जैसे ही वीडियो के माध्यम से दें आप तक जानकारी पहुंचे। और इसी को लेकर आज के एक लोकल समाचार पत्र में भी यह जानकारी देखने को मिली, जहां पर बताया गया कि shikshak bharti आरक्षण मामले में छात्रों की बढ़ी उम्मीदें। जी हां, उनहत्तर हजार shikshak bharti आरक्षण घोटाले में दिन रोज उतार चढ़ाव नजर आ रहे हैं। मसला इतना बिखर चुका है कि सरकार चाह कर भी यहां पर समेट नहीं पा रही है। आज हुई सुनवाई में सरकार किसी भी मामले पर कोई भी जवाब नहीं दे पाई। मैंने आपको कल ही बताया था इस बारे में कि कोई जवाब नहीं था सरकारी अधिवक्ताओं के पास, उसी को लेकर आज ये जवाब दिए जाएंगे। यहां तक कि पिछली सुनवाई में भी सरकारी अधिवक्ता द्वारा कहा गया था कि सरकार उनहत्तर हजार में शेष रहे छात्रों को सभी अनियमितताओं को दूर करते हुए विवाद को समाप्त करना चाहती है, जबकि इस प्रश्न का जवाब सरकारी अधिवक्ता के पास आज नहीं था कि किस प्रकार से इन सभी गड़बड़ियों को दूर करेगी और सभी छात्रों को नियुक्ति देगी। यही आज, अ, कल की सुनवाई में जज साहब पूछ रहे थे और इसी का जवाब आज देना है फिर से एक बार। मसलन जज द्वारा इस मामले में गंभीरता से लेकर हल करने के संबंध में सख्त निर्देश कल दिए गए थे। कुछ पीड़ितों का ये भी कहना है कि सरकार पूरी चयन सूची जो रिवीज करनी चाहिए, यानी फिर से पूरा चीज़ें दिखानी चाहिए, फिर से जारी करना चाहिए, ताकि स्पष्ट हो कि कितने प्रतिशत ओबीसी, कितने प्रतिशत एससी, किस तरह से सिलेक्शन हुआ है, स्पष्ट होना चाहिए। वाकई में नियमों को सही से रखा गया है या नहीं रखा गया है, सब कुछ दिखना चाहिए। यही छात्र लगातार मांग कर रहे हैं। सभी पीड़ितों को न्याय देना ही होगा, बिना इसके मसला कभी समाप्त नहीं होगा, ये एक लोकल समाचार पत्र के माध्यम से कहा गया है। फिलहाल आज की सुनवाई का इंतजार करिए, क्योंकि उसके बाद सरकार क्या करेगी, आज सुनवाई में सरकार क्या कहने वाली है, यहाँ से सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा।